Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो जी अभी हो रहा है यहाँ पर शाम का टाइम, शाम के सात बीस, सात पच्चीस हो रहे हैं और अभी मैं आ गई हूँ कोचिंग से वापस। तो वापस मैं आई, उसके बाद सात बजे आ गई थी, फिर मैं अभी को लेने चली गई थी मम्मी के घर, क्योंकि अभी को वहीं पे सुला के गई थी कोचिंग। तो अभी भी वहाँ पर फिर उठ गया था, तो उसको मैं लेकर आ गई हूँ। तो अब वो उसने बोला मम्मा मुझे भूख लग रही है, कुछ बना दो खाने का। तो फिर मैंने सोचा चलो जल्दी से ना चिप्स तल देती हूँ। तो चिप्स मैंने यहाँ पर तले हैं और साथ में अपने लिए बनाने रख दी है चाय। तो बस बैठ के हम दोनों मम्मी बेटा ने चिप्स खाए और मैंने चाय पी। और इसके बाद फिर मुझे याद आया, अरे मैं कपड़े सुखाए थे दिन में छत पे, तो मैं अब फटाफट से आ गई हूँ छत पे कपड़े लेने के लिए। तो अंधेरा सा काफ़ी ज़्यादा हो गया है और अब मैं फटाफट से यहाँ पे कपड़े जो है वो अपने उठा लूँगी। तो कपड़े सूख तो गए थे लेकिन ना हल्के से ठंडे ठंडे जैसे हो गए थे, क्योंकि आ, मतलब काफ़ी टाइम हो गया था, लेट हो गया है ना काफ़ी ज़्यादा, तो इसकी वजह से तो मैंने ऊपर ही रेलिंग पे ही उनको डाल दिया है, अभी नीचे लेके नहीं आई। और कल एक बार और थोड़ी सी देर धूप लगा के फिर उसके बाद मैं उसको नीचे ला के और फोल्ड करूँगी। तो बस कपड़े लेके आई थी और फिर तुरंत ही मैं आ गई किचन में। मैंने आपको दिखाया था ना स्टार्टिंग में कि किचन की क्या हालत हो रही थी, बर्तन की, इतने सारे जो बर्तन हैं वो इकट्ठे हो रखे थे। क्योंकि ये वाला ब्लॉग ना लास्ट ब्लॉग के कंटिन्यूशन में ही है, तो उस समय मैंने नाश्ता वगैरह करके फिर मैंने एडिटिंग वगैरह पे और वॉइस ओवर वगैरह करने में लग गई थी वीडियो का। और फिर उसके बाद लंच बनाया, तो लंच बनाने के बाद इतना टाइम हो गया था कि फिर मेरा कोचिंग का टाइम हो गया, तो बस मैं सीधे निकल गई थी कोचिंग के लिए। क्योंकि ये रहता है ना कि घर के काम तो फिर भी हमें ही करने हैं, किसी भी टाइम हम कर लेंगे, लेकिन जो बाहर के काम हैं या अपने वर्क के काम हैं, जॉब के काम हैं, वो तो हमें टाइम पे ही करने हैं। तो बस टाइम हो गया था तो मैं चली गई थी कोचिंग के लिए। और फिर अब मैं आई हूँ तो ये सारे बर्तन जो है काफ़ी सारे इकट्ठे यहाँ पर हो गए हैं, तो फटाफट से मैंने सबसे पहले बर्तन का काम निपटाया। तो बर्तन यहाँ पर मैंने साफ़ कर दिया। उसके बाद एक बार अच्छे से जो गैस है और काउंटर टॉप है किचन का, ये सब अच्छे से मैं साफ़ कर दूँगी। क्योंकि डिनर का ऐसा है कि सुबह जो पालक पनीर बनाया था वो भी रखा है और फिर लंच में थी मेथी आलू की सब्जी, वो भी थोड़ी रखी है, तो डिनर का काम उसी से चल जाएगा, बस मुझे रोटियाँ ही बनानी है। तो अभी मैं अच्छे से एक बार किचन साफ़ कर दूँगी और फिर जब दोबारा वो खाने वाली प्लेट वगैरह होंगी तो उसे मैं बाद में साफ़ कर दूँगी। तो बस किचन का काम निपटाने के बाद फिर मैं यहाँ पर आई बाथरूम में, तो मशीन मैंने लगा रखी थी। तो मशीन में क्या था, जो लास्ट वाले राउंड के सॉक्स वगैरह जो थे ना वो बचे हुए थे, उनमें ड्रायर लगना था, तो मैंने वो लगाया और उसके बाद फिर अच्छे से मशीन को साफ़ कर दिया।
और क्योंकि मशीन जिस दिन लगाते हैं ना, फिर जब उसका कपड़ों का गंदा पानी निकलता है तो उसके बाद बाथरूम जो है वो काफ़ी ज़्यादा गंदी हो जाती है। तो उस दिन मैं अच्छे से बाथरूम की जो है ना फ्लोर की और टाइल्स वगैरह की डीप क्लीनिंग कर देती हूँ। तो जो कपड़े धोने वाला ब्रश है उससे अच्छे से मैंने रगड़ दिया पहले, जहाँ जहाँ गंदगी ज़्यादा होती है, जॉइंट्स वगैरह जहाँ जहाँ होते हैं ना टाइल के, उस जगह पर अच्छे से मैंने जो कपड़े धोने वाला साबुन है वही लगा के और ब्रश से रगड़ दिया है। और उसके बाद फिर मैं ना इस तरह से सीख वाली जो झाड़ू होती है ना, इसे लेके अच्छे से साफ़ कर देती हूँ और उसके बाद फिर वाइपर लगा देती हूँ। तो इस तरीके से बाथरूम जो है, जैसे वीक में अगर दो या तीन बार जब भी मशीन लगती है तो इस तरह से बाथरूम जो है उसकी डीप क्लीनिंग होती रहती है, तो फ्लोर और टाइल्स वगैरह अच्छे से साफ़ बने रहते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने अच्छे से बाथरूम साफ़ कर दी है और इसके बाद लगा दूँगी वाइपर। तो बाथरूम का काम यहाँ पर हो जाएगा।
वन टू वन
बाथरूम का काम करने के बाद फटाफट मैंने रोटियाँ सेक ली थी, फिर हम लोगों ने डिनर भी कर लिया और इसके बाद अब मैं आ गई हूँ अभी को पढ़ाने के लिए।
लाओ इसको बाद में करेंगे। हाँ हाँ यहाँ रख। देखो मैम ने नया लेटर दे दिया है यू. बहुत इजी है।
थम जाएगा सुपर स्पीड नाम की झाल।
कैसे? वीडियो जल्दी से करो। चलो यू. तो देखो यू में पहले एक ऐसे बनाना है, फिर जैसे नॉर्मल you बनाते हैं ऐसे बनाना है, फिर ऐसे बनाना है। चलो बनाना है यहाँ। हम्म वेरी गुड। यहाँ से वापस ऐसे।
गाइस आप मत देखो, ठीक है? मम्मा मुझे नींबू लाइट दिख रही है।
<laughs> कहाँ दिख रही है?
देखो नींबू जैसी।
हाँ चलो लिखो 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 जल्दी।
यहाँ पर मैं बैठ गई थी अभी को होमवर्क कराने के लिए। तो आजकल ना इसके इंग्लिश में चल रही है कर्सिव राइटिंग, तो उसमें क्या होता है वैसे ही बच्चों को ना बहुत मुश्किल से आती है क्योंकि उसमें हाथ थोड़ा सा चलाने का रहता है ना, तो वो इसे अभी आ नहीं रही है अच्छे से, तो उसी की प्रैक्टिस चल रही है। तो उसको ना अच्छे से करना भी नहीं चाहता है, बाकी जो चीज़ें हैं वो तो कर लेता है मैथ्स वगैरह में, बट ये कर्सिव राइटिंग अभी बिल्कुल भी करना नहीं चाहता है, तो बहुत मुश्किल होती है इसको इस वाले वर्क को कराने के लिए। तो बस अभी को फिर मैंने होमवर्क कराया, लगभग एक घंटा मुझे इसमें लगा था। और उसके बाद अभी देखिए आई हूँ मैं किचन में, तो बर्तन जो हैं वो पड़े हैं थोड़े से जो अभी डिनर किया था उसके, और हल्का सा किचन में काम है, तो मैंने सबसे पहले वो बर्तन साफ़ कर लिए और उसके बाद यहाँ पर किचन को अच्छे से पोंछ दिया। तो ये काम जो है ना, ये मैं ज़रूर रात में करके सोती हूँ और करना ही चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले जो है ना, हम सुबह उठ के किचन में ही आते हैं, तो किचन अगर साफ़ सुथरी होती है, बर्तन सारे धुले हुए होते हैं ना, तो माइंड में एक सेटिस्फेक्शन की फीलिंग भी होती है और मतलब ऐसा लगता है कि हाँ सारी चीज़ें जो हैं वो अंडर कंट्रोल हैं। वरना क्या होगा कि सुबह ही अगर किचन में आते ही मैस मिलेगा, बर्तनों का ढेर मिलेगा, तो आगे जो सुबह का काम है वो करने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। तो नेक्स्ट डे को प्रोडक्टिव बनाने के लिए जो है ये सबसे ज़्यादा मुझे इंपॉर्टेंट चीज़ लगती है। तो मैं कुछ भी हो जाए, कैसी भी कंडीशन हो, हाँ अगर बिल्कुल ही नहीं हो रहा तब कह सकते हैं, लेकिन मैं इसको किचन को ना अच्छे से साफ़ करके ही सोती हूँ। और इसके बाद नेक्स्ट चीज़ आती है नेक्स्ट डे की प्रिपरेशन। तो नेक्स्ट डे खाने में क्या बनना है, क्योंकि सुबह उठते ही सबसे पहले जो है वो मुझे हस्बैंड के लिए ना लंच प्रिपेयर करना होता है। तो नेक्स्ट डे मुझे क्या बनाना है हस्बैंड के लंच के लिए या अभी के टिफ़िन के लिए मुझे क्या देना है, ये सब मैं पहले से ही ना प्लान करके रखती हूँ और जितना हो सकता है उसकी तैयारी मैं करके रखती हूँ। जैसे कि अभी मुझे नेक्स्ट डे जो है कल मुझे बनानी है पत्ता गोभी मटर की सब्ज़ी, तो मटर जो है वो मेरी छीली हुई रखी है और मैंने पत्ता गोभी भी यहाँ पर चॉप करके रख दिया है। टमाटर बाहर निकाल के रख दिए हैं फ्रिज से, जिससे कि सुबह उठते ही जब मैं किचन में आऊँगी तो मुझे सारी चीज़ें सामने ही तैयार मिलेंगी। तो इससे जो है नेक्स्ट डे आपका काफ़ी आसान हो जाता है। उसके बाद रख दिया था मैंने दूध गर्म होने के लिए। तो पहले जब हल्का गुनगुना सा हो गया था तब अभी को दे दिया था और फिर उसको गर्म करने रख के मैं चली गई थी मुंह हाथ धोने के लिए। तो मुंह हाथ धो के मैं आ गई हूँ और उसके बाद फिर मैंने अपनी कर ली है स्किन केयर। मतलब स्किन केयर में वही मैं नाइट में जो ग्लिसरीन वाला सीरम है, कई बार मैंने आपके साथ शेयर किया है, वो मैं लगाती हूँ, तो वो मैंने अपना लगा लिया था। तो रात में एक ये चीज़ है कि मैं रात में फ़ेस वॉश करना कभी भी नहीं भूलती हूँ, चाहे कितना भी थका हुआ थकी हुई हूँ या कुछ भी हो, फेस वॉश करके जो भी मॉइस्चराइज़र या सीरम वगैरह मुझे लगाना है वो मैं ज़रूर लगाती हूँ। तो वो अपनी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो बस अपना स्किन केयर करने के बाद दूध ले लिया था मैंने अपने लिए, हस्बैंड को दे दिया था और एक गिलास पीऊँगी मैं यहाँ पर थोड़ा सा गर्म दूध। उससे क्या होता है कि वो हमारे डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहता है और हमें स्ट्रेंथ भी देता है। फिर मैं ले आई थी अपनी बुक और अपनी डायरी। तो अब बैठ के मैं पहले बनाऊंगी अपनी टू डू लिस्ट कि कल के दिन में मुझे क्या क्या इम्पोर्टेंट काम है जो मुझे करने हैं। तो उनको मैं कैटेगराइज कर लेती हूँ, जैसे कि जॉब से रिलेटेड क्या काम करने हैं, घर से रिलेटेड क्या काम करने हैं, या अपना कुछ पर्सनल है तो वो क्या काम करना है। तो अगर हमें ये पता होगा पहले से कि हमें आज के दिन में क्या-क्या काम करने हैं तो हम इजीली वो काम कर पाएंगे, बजाय ये सोचते रहने के कि क्या काम करें। इसमें क्या होता है कि टाइम वेस्ट हो जाता है और काम कुछ भी नहीं होते, और एट लास्ट जब देखते हैं तो दिन जो है वो बहुत ही नॉन प्रोडक्टिव सा होता है। तो बस अपनी टू डू लिस्ट यहाँ पर मैंने बना ली है और इसके बाद अब मैं पढ़ूँगी थोड़ी सी देर के लिए बुक और फिर चली जाऊँगी मैं सोने के लिए। तो फ़िलहाल इसी के साथ दिन यहीं पर ख़त्म होता है और ये व्लॉग भी अगर आपको पसंद आया हो किसी भी वजह से तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care, stay beautiful always.